यह aldehyde Ketone व कार्बोक्सिलिक अम्ल वाले अध्याय का थर्ड एवं लास्ट पार्ट है। इसे हम कार्बोक्सिलिक समूह की नाम पदार्थी व संरचना से स्टार्ट करना है। तो आइए पहले देखते हैं कार्बोक्सिलिक समूह की नाम पदार्थ मतलब कैसे कर सकते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्ल प्रकृति से प्रारंभिक दौर में विलगित किए गए यौगिकों में से हैं, अतः इनमें से बहुत से समान नामों से जाने जाते हैं। समान प्राकृतिक स्रोत के लैटिन अथवा ग्रीक नामों से ये व्युत्पन्न होते हैं और अंग्रेजी के लिखे नाम के अंत में अनुलग्न आई सी इक एसिड लगाते हैं। उदाहरणतः फॉर्मिक एसिड या अम्ल। सर्वप्रथम लाल चींटियों से, लाल चींटियों से मतलब जो फॉर्मिक अम्ल जो एसिड है, फॉर्मिक एसिड है, फॉर्मिक अम्ल या लाल चींटियों से, एसिटिक अम्ल सिरके से और जो ब्यूटेरिक अम्ल है वह विकृत गंधी मक्खन से प्राप्त किया गया। तो इसे याद रखें कि जो फॉर्मिक अम्ल है वह लाल चींटियों से और जो और जो एसिटिक अम्ल है वो सिरके से और जो ब्यूटेरिक अम्ल है वह विकृत गंधी मक्खन से प्राप्त किया गया। आईयूपीएसी पद्धति में एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक अम्लों का नामकरण करने के लिए संगत एल्केन के अंग्रेजी में लिखे नाम के अंत में स्थित आई मतलब यानी ई के स्थान पर ओ एक अनुलग्न लगाया जाता है। कार्बन श्रृंखला का अंकन करते समय कार्बोक्सिलिक समूह के कार्बन परमाणु को प्रथम संख्या प्रदान की जाती है। एक से अधिक कार्बोक्सिलिक समूह युक्त यौगिकों का नाम लिखने के लिए कार्बोक्सिलिक समूह हटाकर बची संगत एल्केन की कार्बन श्रृंखला के कार्बनों का अंकन करते हैं और कार्बोक्सिलिक समूह की स्थिति सहित उनकी संख्या गुणात्मक पूर्वलग्न, डाई कार्बोक्सिलिक अम्ल, ट्राई कार्बोक्सिलिक अम्ल इत्यादि को मूल एल्किल श्रृंखला के नाम के आगे जोड़ दिया जाता है। सी डबल ओ एच समूह की स्थिति गुणात्मक पूर्वलग्न से पहले अरेबिक संख्या में लिखकर दर्शाई जाती है। कुछ कार्बोक्सिलिक अम्लों के समान और आईयूपीएसी नाम यहाँ मतलब दिए गए हैं इस टेबल में। इसमें हम देख सकते हैं ये C H C double O H ये फॉर्मिक अम्ल है जो इसका सामान्य नाम है, लेकिन जो इसका आईयूपीएसी नाम है वह मेथनोइक अम्ल है। इसी प्रकार और भी मतलब ये दिए गए हैं, तो इसे आप अपनी बुक से पढ़ सकते हैं। और ये देख सकते हैं मतलब लास्ट में थैलिक अम्ल है और, और इसको मतलब इसका आईयूपीएसी नाम बेंजीन वन टू डाई कार्बोक्सिलिक अम्ल है। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे हम कार्बोक्सिलिक कार्बोक्सिलिक समूह की संरचना। कार्बोक्सिलिक समूह में कार्बोक्सिलिक कार्बन से संयुक्त सभी आबंध एक ही तल में होते हैं तथा एक दूसरे से 120 डिग्री के कोण द्वारा विलगित रहते हैं। कार्बोक्सिलिक का, का, carbon carboxylic carbon carbonyl carbon से निम्नलिखित अनुनादी संरचनाओं के कारण कम इलेक्ट्रॉन रागी होता है। ये देख सकते हैं निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए, तो इसे आप मतलब बना सकते हैं आईयूपीएसी इनके नाम।
अब नेक्स्ट पढ़ेंगे हम कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाने की विधियाँ, मतलब जो कार्बोक्सिलिक अम्ल है इसे बनाने की कौन कौन सी विधियाँ देखते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाने की कुछ महत्वपूर्ण विधियाँ निम्नलिखित हैं, जैसे कि प्राथमिक अल्कोहल व aldehyde से। प्राथमिक अल्कोहल समान ऑक्सीकरण कर्म को जैसे उदासीन अम्लीय क्षारीय माध्यम में पोटेशियम परमैंगनेट अथवा अम्लीय माध्यम में पोटेशियम डाइक्रोमेट और क्रोमियम ट्राईऑक्साइड द्वारा आसानी से कार्बोक्सिलिक अम्ल में ऑक्सीकृत हो जाती हैं। तो ये दी गई है अभिक्रियाएं, देख सकते हैं मतलब कैसे अल्कोहल से कार्बोक्सिलिक अम्ल का निर्माण हो रहा है। मृदु ऑक्सीकरण कर्मकों के उपयोग से aldehyde द्वारा भी कार्बोक्सिलिक अम्ल प्राप्त किए जाते हैं। अब नेक्स्ट देखेंगे एल्किल बेंजीन, एल्किल बेंजीनों से। एसिटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल एल्किल बेंजीन के क्रोमिक अम्ल अथवा क्षारीय के एम एन के एम एन ओ फोर द्वारा प्रबल ऑक्सीकरण से विरचित किए जा, जा सकते हैं। संपूर्ण पार्श्व श्रृंखला चाहे किसी भी कार्बन की हो ऑक्सीकृत होकर कार्बोक्सिलिक समूह निर्मित करती है। प्राथमिक व प्राथमिक व द्वितीयक एल्किल समूह भी इसी प्रकार से ऑक्सीकृत होती हैं, जबकि तृतीयक समूह प्रभावित नहीं होता। प्रयुक्त मतलब उपयुक्त रूप से प्रतिस्थापित एल्केन भी एल्कीन भी इस ऑक्सीकरणों द्वारा ऑक्सीकृत होकर कार्बोक्सिलिक अम्ल उत्पन्न करती हैं। तो ये अभिक्रियाएं दी गई हैं, देख सकते हैं मतलब इसमें किस प्रकार कार्बोक्सिलिक अम्ल का निर्माण हो रहा है। अब नेक्स्ट है नाइट्राइल और एमाइड से। उत्प्रेरक के रूप में H plus या OH माइनस आयनों की उपस्थिति में नाइट्राइल पहले एमाइड और फिर अम्लों में जल अपघटित हो जाते हैं। अभिक्रिया को एमाइड पद पर रोकने के लिए मृदु अभिक्रिया परिस्थितियां प्रयुक्त की जाती हैं। तो ये अभिक्रियाएं दी गई हैं। अब नेक्स्ट है नेक्स्ट है ग्रिग्यार अभिकर्मक से। ग्रिग्यार अभिकर्मक कार्बन डाइऑक्साइड मतलब शुष्क बर्फ के साथ अभिक्रिया से कार्बोक्सिलिक अम्ल के लवण निर्मित करते हैं, जो खनिज अम्ल द्वारा अम्लन से संगत कार्बोक्सिलिक अम्ल देते हैं। तो इसकी भी अभिक्रिया दी गई है, इसे अपनी कॉपी बनाएं। जैसे कि हम जानते हैं ग्रिग्यार अभिकर्मक एवं एल्किल नाइट्राइट एल्किल हैलाइडों से विरचित किए जा किए जा सकते हैं। एल्किल हैलाइडों को संगत कार्बोक्सिलिक अम्लों में परिवर्तित करने में उपयोगी है, जिसमें एल्किल हैलाइड में उपस्थित कार्बन परमाणु से एक कार्बन परमाणु अधिक विद्यमान होता है। अब नेक्स्ट हम देखेंगे एसिल हेले एसिल हैलाइड और एनहाइड्राइड। एसिड क्लोराइड जल द्वारा जल अपघटित होकर कार्बोक्सिलिक अम्ल या जलीय क्षारीय माध्यम में अधिक आसानी से जल अपघटित होकर कार्बोक्सिलेट आयन देते हैं, जो अम्लन द्वारा संगत कार्बोक्सिलिक अम्ल देते हैं। दूसरी ओर एसिड एनहाइड्राइड जल द्वारा जल अपघटित होकर संगत अम्ल देते हैं। तो इसकी भी अभिक्रियाएं दी गई है।
इसे भी अपनी मतलब कॉपी पे अच्छे से सॉल्व करें तभी ये बनेगी। नेक्स्ट है एस्टर्स हैं। एस्टरों के अम्लीय जल अपघटन से सीधे ही कार्बोक्सिलिक अम्ल प्राप्त होते हैं। मतलब एस्टरों के अम्लीय जल अपघटन से सीधे ही कार्बोक्सिलिक अम्ल प्राप्त होते हैं, जबकि क्षारीय जल अपघटन द्वारा कार्बोक्सिलेट प्राप्त होते हैं, जो अम्लन द्वारा संगत कार्बोक्सिलिक अम्ल देते हैं। तो इसकी भी अभिक्रिया दी गई है। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे क्या, नेक्स्ट हमें पढ़ना है, नेक्स्ट पढ़ेंगे भौतिक गुण पढ़ेंगे। मतलब जो कार्बोक्सिलिक अम्ल हैं हम इनके भौतिक गुण पढ़ेंगे। कार्बोक्सिलिक अम्ल के भौतिक गुण। एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल की श्रेणी में नौ कार्बन परमाणुओं तक की श्रृंखला वाले सदस्य सामान्य ताप पर अरुचिकर गंध वाले रंगहीन द्रव होते हैं। इस श्रेणी के उच्च सदस्य मोम जैसे ठोस होते हैं तथा अल्प वाष्पशील एवं व्यवहारिक रूप से गंधहीन होते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्लों के क्वथनांक समतुल्य आणविक द्रव्यमानों वाले एल्डिहाइडों, कीटोनों, यहाँ तक कि एल्केलो एल्कोहलों से भी उच्च होते हैं। मतलब जो कार्बोक्सिलिक अम्लों के जो क्वथनांक होते हैं वह aldehyde, कीटोनों और यहाँ तक कि एल्केलों एल्कोहलों से भी उच्च होते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्लों का यह गुणधर्म उनके अणुओं में परस्पर अधिक व्यापक अंतराणविक हाइड्रोजन आबंध द्वारा संगुणन के कारण उत्पन्न होता है। ये हाइड्रोजन आबंध वाष्प अवस्था में भी पूर्ण रूप से नहीं टूटते। वास्तव में अधिकांश कार्बोक्सिलिक अम्ल वाष्प प्रवस्था एवं एप्रोटिक विलायकों में हाइड्रोजन आबंधित द्वितीय के रूप में उपस्थित होते हैं। चार कार्बन परमाणु तक सरल एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल हाइड्रोजन आबंध निर्मित कर सकने के कारण जल में मिश्रणीय होते हैं। कार्बन परमाणुओं की संख्या बढ़ने के साथ विलेयता घटती जाती है। मतलब इनमें यदि कार्बन परमाणु की संख्या बढ़ेगी तो उनकी विलेयता घटती जाती है। उच्चतर कार्बोक्सिलिक अम्ल हाइड्रोकार्बन श्रृंखला की जल विरागी अन्योन्य क्रिया बढ़ने के कारण विशेषकर जल में अविलेय होती हैं। बेंसो बेंजोइक अम्ल जो कि सरलतम एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल है, ठंडे जल में लगभग अविलेय होता है। कार्बोक्सिलिक अम्ल बेंजीन, ईथर, अल्कोहल इत्यादि जैसे कम ध्रुवीय विलायकों में विलेय होते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्लों के की रासायनिक अभिक्रियाएं निम्न प्रकार वर्गीकृत की गई हैं। जैसे पहले हम देखेंगे वर्ग अम्लता में देखेंगे धातु व क्षारों के साथ अभिक्रियाएं। अल्कोहलों की तरह कार्बोक्सिलिक अम्ल विद्युत धनी धातुओं के साथ क्रिया कर कर हाइड्रोजन मुक्त करते हैं तथा फिनोलों की तरह क्षारों के साथ लवण बनाते हैं। यह दुर्बल क्षारक जैसे कार्बोनेट, हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया कर कर कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करते हैं। यह अभिक्रियाएं यौगिक में उपस्थित कार्बोक्सिलिक समूह को पहचानने के लिए प्रयुक्त की जाती हैं। तो ये दिए गई हैं सकते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्ल जल में वियोजित होकर कार्बोक्सिलेट ऋणायन तथा हाइड्रोनियम आयन देते हैं, जो अनुनाद द्वारा स्थायित्व प्राप्त करते हैं। ये अभिक्रियाएं दी गई हैं। यहाँ मतलब देख सकते हैं, यहाँ जो के ई क्यू साम्यावस्था स्थिरांक तथा के ए अम्ल वियोजन स्थिरांक है। सुविधा के लिए मतलब सुविधा के लिए अम्लों की सामर्थ्य सामान्यता के ए मान की बजाय पी के ए के मान से इंगित करते हैं।
मतलब पी के ए बराबर माइनस लॉग के ए। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के के पी के का मान माइनस सेवन पॉइंट ज़ीरो है, जबकि ट्राईफ्लोरो एसीटेट अम्ल प्रबलतम कार्बोक्सिलिक जो अम्ल है, बेंजोइक अम्ल तथा एसिटिक अम्ल के पी के ए के मान के क्रमशः zero point two three, four point one nine एवं फोर पॉइंट सेवन सिक्स होते हैं। अम्ल का पी के ए मान जितना कम होगा, अम्ल उतना ही प्रबल होगा। मतलब अम्ल का जो पी के ए मान है वो जितना कम होगा वह अम्ल उतना ही प्रबल होगा। प्रबल अम्लों का पी के ए मान एक से कम होता है। मध्यम प्रबल अम्लों में पी के ए मान एक से पाँच के मध्य होता है। दुर्बल अम्लों के पी के ए के मान पाँच से पंद्रह के मध्य तक तथा अधिक दुर्बल अम्लों के जो मान है वो पी के मतलब उनके पी के मान है वो पंद्रह से अधिक होते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्ल खनिज अम्लों से दुर्बल होते हैं, परंतु अल्कोहलों एवं अनेक सरल फिनोलों फिनोलों से प्रबल होते हैं। वास्तव में अपने वास्तव में आपने अब तक जिन कार, कार्बनिक यौगिकों का अध्ययन किया है उनमें कार्बोक्सिलिक अम्ल सर्वाधिक अम्लीय हैं। आपको पहले से ही ज्ञात है कि फिनोल अल्कोहल की अपेक्षा क्यों अधिक अम्लीय है। इसी प्रकार से कार्बोक्सिलिक अम्लों की फिनोलों की अपेक्षा उच्च अम्लता को समझा जा सकता है। कार्बोक्सिलिक अम्ल का संयुग्मी क्षारक कार्बोक्सिलेट आयन दो समान अनुनादी संरचनाओं द्वारा स्थायित्व प्राप्त करता है एवं इसमें ऋणावेश अधिक विद्युत ऋणी ऑक्सीजन परमाणु पर स्थित होते हैं। फिनोल का संयुग्मी क्षारक एवं फिनोक्साइड आयन होता है जिसकी अनुनादी संरचना समान होती है तथा इनमें ऋणावेश अल्प विद्युत ऋणी कार्बन परमाणु पर स्थित होता है। इसलिए फिनोक्साइड आयन में अनुनाद उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना कार्बोक्सिलेट आयन में। कार्बोक्स कार्बोक्सिलेट आयन का ऋणावेश दो विद्युत ऋणी ऑक्सीजन परमाणुओं पर विस्थानित होता है, जबकि फिनोक्साइड आयन में यह ऋणावेश एक ऑक्सीजन परमाणु तथा कम विद्युत ऋणी कार्बन परमाणु पर कम प्रभावशाली ढंग से विस्थानित होता है। फलस्वरूप कार्बोक्सिलेट आयन फिनोक्साइड आयन की तुलना में अधिक स्थायित्व प्रदान मतलब प्राप्त करता है। मतलब जो कार्बोक्सिलेट आयन है वह फिनोक्स फिनोक्साइड आयन की तुलना में अधिक स्थायित्व प्राप्त करता है अतः कार्बोक्सिलिक अम्ल फिनोलों की अपेक्षा अधिक अम्लीय होते हैं। नेक्स्ट देखेंगे कार्बोक्सिलिक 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 अम्लों की अम्लता पर प्रतिस्थापियों का प्रभाव। प्रतिस्थापी संयुग्मी क्षारक के स्थायित्व को प्रभावित कर सकते हैं अतः कार्बोक्सिलिक अम्लों की अम्लता को भी प्रभावित करते हैं। इलेक्ट्रॉन अपनयन करने वाले समूह प्रेरणक या अनुनादी प्रभाव द्वारा ऋणावेश को विस्थानित करके संयुग्मी क्षारक को स्थायित्व प्रदान करते हैं और कार्बोक्सिलिक अम्ल की अम्लता बढ़ा देते हैं। इसके विपरीत इलेक्ट्रॉन दाता समूह संयुग्मी क्षारक को अस्थायित्व प्रदान करके अम्लता घटा देते हैं।
निम्नलिखित समूहों का प्रभाव अम्लता बढ़ने के क्रम में है, जैसे कि फिनोल से अधिक आयोडाइड में, आयोडाइड से अधिक ब्रोमीन, ब्रोमीन से अधिक क्लोरीन में, क्लोरीन से अधिक फ्लोरीन में, और फ्लोरीन से अधिक साइनाइड में, और साइनाइड से अधिक नाइट्राइड में, और जो नाइट्राइड से भी अधिक है वो सी एफ थ्री में। अतः निम्नलिखित अम्लों को उनकी घटती हुई अम्लता, अतः जो निम्नलिखित अम्लों को उनकी घटती हुई अम्ला अम्लता के आधार पर व्यवस्थित किया गया है। तो यहाँ हम देख सकते हैं उनको घटते हुए, मतलब घटते हुए, मतलब सबसे घटते हुए क्रम में ये तो, तो आप देख सकते हैं ये घटते हुए क्रम में दिए गए हैं। मतलब यहाँ हम देख सकते हैं जो C six S five C double O H है इसकी अम्लता अधिक है, और जो और अधिक है तो उनकी अम्लता कम हो गई। कार्बोक्सिलिक समूह पर फेनिल अथवा बाइनिल समूह के सीधे संयुक्त होने से संगत कार्बोक्सिलिक अम्लों की अम्लता बढ़ जाती है। मतलब कार्बोक्सिलिक समूह पर फेनिल अथवा बाइनिल समूह के सीधे संयुक्त होने से संगत कार्बोक्सिलिक अम्लों की अम्लता बढ़ जाती है, जो नीचे दर्शाए गए अनुनाद प्रभाव के कारण अपेक्षित कमी के विपरीत है। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे ऐसा ऐसा कार्बोनिल ऐसा कार्बोनिल समूह से संकलित एस पी टू संकलित कार्बन की उच्च विद्युत ऋणात्मकता के कारण होता है। एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल की फेनिल वलय पर इलेक्ट्रॉन अपनयन करने पर समूह की उपस्थिति अम्लता को बढ़ाती है, जबकि इलेक्ट्रॉन दाता समूह की उपस्थिति अम्लता को घटाती है। तो इसमें ये दिए गए हैं। अब देखेंगे एनहाइड्राइड का विरचन। कार्बोक्सिलिक अम्लों खनिज अम्लों जैसे H two S O four अथवा पी टू ओ फाइव के साथ गर्म करने पर संगत एनहाइड्राइड बनाते हैं, मतलब संगत एनहाइड्राइड बनते हैं। एस्टरीकरण क्या होता है देखते हैं। एस्टरीकरण कार्बोक्सिलिक अम्ल अल्कोहलों अथवा फिनोलों से सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल अथवा हाइड्रोजन क्लोराइड गैस जैसे खनिज अम्ल उत्प्रेरकों की उपस्थिति में एस्टर बनाते हैं। अब ये ये विधि दी गई है, उसे नहीं हमें पढ़ना, मतलब पढ़ सकते हैं बुक्स से। पी सी एल फाइव बा मतलब P C L five, P C L three एवं S O C L two के साथ अभिक्रिया। कार्बोक्सिलिक अम्लों का हाइड्रोक्सिल हाइड्रोक्सिल मतलब ओ एच समूह एल्कोहलों के हाई हाइड्रोक्सिल समूह की भांति व्यवहार करता है और फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, फास्फोरस ट्राइक्लोराइड अथवा थायोनिल क्लोराइड के साथ अभिक्रिया द्वारा क्लोरीन परमाणु से प्रतिस्थापित हो जाता है। थायोनिल क्लोराइड को वरीयता दी जाती है क्योंकि इस अभिक्रिया के दो अन्य उत्पाद गैसीय होते हैं जो अभिक्रिया मिश्रण से बाहर निकल जाते हैं, इसलिए प्राप्त उत्पाद का परिशोधन सुगम हो जाता है। तो ये अभिक्रिया दी गई है। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे अमोनिया के साथ अभिक्रिया। कार्बोक्सिलिक अम्ल अमोनिया के साथ अभिक्रिया द्वारा अमोनियम लवण बना बनते हैं जो अधिक उच्च ताप व गर्म करने से एमाइड बनाते हैं। मतलब जो कार्बोक्सिलिक अम्ल है वो अमोनिया के साथ अभिक्रिया द्वारा अमोनियम लवण जो अधिक उच्च उच्च ताप पर गर्म करने से एमाइड बनाते हैं, ये मतलब दिए गए हैं, ये भी दिए गए हैं। आप देखेंगे कार्बोक्सिलिक समूह संबंधी अभिक्रियाएं। पहली है अपचयन। कार्बोक्सिलिक अम्ल लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्रो हाइड्राइड अथवा डाइबोरेन द्वारा प्राथमिक अल्कोहल में अपचयित हो जाते हैं। डाइबोरेन एस्टर नाइट्रो हेलो इत्यादि जैसे प्रकारात्मक समूह को सरलतापूर्वक अपचयित नहीं करता। सोडियम बोरोहाइड्राइड कार्बोक्सिलिक समूह को अपचयित नहीं करता। नेक्स्ट है बी कार्बोक्सिलन। कार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम लवणों को सोडा लाइम के साथ गर्म करने पर कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाती है एवं हाइड्रोकार्बन प्राप्त होते हैं। यह अभिक्रिया बी कार्बोक्सिलिन कहलाती है। तो यह अभिक्रिया दी गई है। कार्बोक्सिलिक अम्लों के क्षार धातु लवणों के जलीय विलयन का विद्युत अपघटन द्वारा बी कार्बोक्सिलन हो जाता है तथा ऐसे हाइड्रोकार्बन निर्मित होते हैं जिसमें कार्बन परमाणु की संख्या अम्ल के एल्किल समूह में उपस्थित कार्बन परमाणु की संख्या से दुगनी होती है और इस अभिक्रिया को कोल्बे विद्युत अपघटन कहते हैं। अब देखेंगे हैलोजनन। एक ऐसे कार्बोक्सिलिक अम्ल जिनमें अल्फा हाइड्रोजन विद्यमान होता है, लाल फास्फोरस की अल्प मात्रा की उपस्थिति में क्लो, क्लोरीन अथवा ब्रोमीन के साथ अभिक्रिया द्वारा अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक अम्ल देते हैं। इस अभिक्रिया को हेलोफॉर्म जेलेक्सी कहते हैं। ये दी गई है वो अभिक्रिया है हेलोफॉर्म। वलय प्रतिस्थापन। एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन प्रतिस्थापन प्रदर्शित करते हैं जिनमें जिनमें मतलब जिनमें कार्बोक्सिलिक समूह एक निष्क्रिय एवं मेटा निर्देशी समूह की भांति व्यवहार करता है। एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल अम्ल फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया प्रदर्शित नहीं करते, मतलब जो एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक अम्ल होते हैं वो फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया प्रदर्शित नहीं करते। चूंकि कार्बोक्सिलिक अम्ल निष्क्रिय का समूह है एवं उत्प्रेरक एल्यूमिनियम क्लोराइड कार्बोक्सिलिक समूह से आबंधित हो जाता है, तो इसकी भी ये अभिक्रिया दी गई है। ये chapter कंप्लीट हो गया, मतलब ये chapter मतलब ये chapter नहीं आएगा समझ में, इसको मतलब बहुत समझना पड़ेगा और बहुत चार पांच बार पढ़ना पड़ेगा और इसके अभिक्रियाओं को लगाना पड़ेगा, तब जाके ये chapter समझ में आएगा, ऐसे chapter समझ में नहीं आएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching, bye.